नमस्कार, स्वागत है आप सबका हमारे खास कार्यक्रम तरकश में और आज हमारे साथ हैं Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर साहब।
साठ वर्षीय एमएल खट्टर गैर जाट हैं और पंजाबी समुदाय से Haryana के पहले मुख्यमंत्री हैं। खट्टर पहली बार विधायक निर्वाचित हुए और पार्टी ने उन्हें सीधे मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बिठा दिया। मनोहर लाल खट्टर का जन्म 5 मई उन्नीस सौ चौवन में रोहतक के निदाना गाँव में हुआ था। खट्टर का परिवार उन्नीस में भारत पाक बंटवारे के समय पाकिस्तान से भारत आ गया था। खट्टर ने रोहतक के पंडित नेकी राम शर्मा कॉलेज से दसवीं पास की थी। उन्होंने दिल्ली विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन की डिग्री पूरी की। 1976 में वह आरएसएस के संपर्क में आए। 1980 में वह संघ से पूर्णकालिक तौर पर जुड़े। खट्टर को उन्नीस सौ चौरानवे में Haryana बीजेपी में प्रदेश संगठन मंत्री की ज़िम्मेदारी सौंपी। 2002 में पार्टी ने उन्हें जम्मू कश्मीर का प्रभारी बनाया। लोकसभा चुनाव में खट्टर को Haryana में चुनाव अभियान समिति का अध्यक्ष बनाया गया था। 60 साल के खट्टर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के करीबी माने जाते हैं।
सर, स्वागत है आपका। सबसे पहले तो Haryana में पहली बार बीजेपी अपने दम पर, मैं कहूँ कि सत्ता में आप काबिज हुई है। क्या आपका रोड मैप है? क्या आपने भविष्य इसका जो संवारने का जिम्मा लिया है, उसकी सूरत, उसका कुछ किस तरीके की तस्वीर होगी?
देखिए शाह साहब, हम लोगों का अपना एक Haryana के विकास को लेकर के एक सपना है। और Haryana में इस समय तक जितना भी अड़तालीस उनचास साल का जो शासन रहा है, उस शासन में कभी कोई दिशा नहीं रही। भले ही कुछ काम छोटे मोटे विकास के हुए होंगे, लेकिन एक दिशाहीनता ये हमको जो ध्यान में आती है, जिसमें Haryana का एक समय एक विकास हो, Haryana के लोग अपने आप को Haryana की एक यूनिट मान करके हरियाणवी इस नाते से पहचान बनाते हों, कहीं जाति पाति का नारा लगता है, कहीं भ्रष्टाचार को लेकर के इतनी असंतोष इतना है, आ, उसमें कुछ लोगों के जिनके घर भर गए तो यहाँ तक भर गए कि अटालिकाएँ खड़ी कर गए। आज ऐसे लोग भी जिनको दो समय का भोजन मिलता नहीं है, रोज़गार के नाते किसी प्रकार के रोज़गार की कोई व्यक्ति को गारंटी नहीं है कि मुझे कुछ काम मिलेगा कि नहीं मिलेगा। शिक्षा इस नाते से लोगों का कोई स्तर नहीं है और शिक्षा के भवन बन गए हैं, आ, लेकिन वहाँ शिक्षक नहीं हैं। शिक्षक भी अगर हैं तो बच्चे वहाँ जाते नहीं हैं। आज प्राइवेट संस्थाओं ने शिक्षा के ऊपर अपना कब्जा सा बना लिया है। कुल मिलाकर ये जो असम यानी अव्यवस्थित सारे विषय, उनको व्यवस्था में लाना और जहाँ तक जनता के संतोष की बात है, उसको पारदर्शिता जब तक नहीं आएगी शासन में तब तक संतोष नहीं होता। तो अपने शासन को पारदर्शी शासन के रूप में खड़ा करना, जहाँ तक भ्रष्टाचार की बात है, उसके अंदर बिल्कुल टॉलरेंस न हो, न जनता में, न लीडर्स में हो, न बाकियों में हो, ऐसी हम स्थिति पैदा करेंगे।
किसान और यहाँ की खेती एक बड़ी उपलब्धि के तौर पर थी। यहाँ का प्रोडक्शन अपने आप में रिकॉर्ड स्तर पर हुआ करता था। आज इसकी पहचान ऊंची ऊंची इमारतों और मैं कहूँ कि पॉश कुछ इलाकों तक सिमटे विकास को लेकर जाना जाता है। एक अनइवन विकास, असंतुलित विकास की बात होती है। कैसे असंतुलित विकास के पथ से हटाकर आप प्रदेश को संतुलित विकास यानी कि गाँव और शहर बराबरी के दर्जे पर खड़ा करेंगे?
देखिए, जहाँ विकास हुआ है वो अच्छी बात है, लेकिन वही अगर संतुलित विकास होता तो और आनंद आता। इस विकास में अटालिकाएँ भी कही जा सकती हैं, इस विकास में व्यक्ति की पर कैपिटा इनकम भी कही जा सकती है। इस विकास को अलग अलग एरिया के हिसाब से देखें तो Haryana को मैं समझता हूँ तीन भागों में बांट के हम दे सकते हैं। एक भाग है जिसको हम फरीदाबाद, गुड़गांव ऐसा क्षेत्र कह सकते हैं। एक विकास है जीटी रोड का विकास, जिसके अंदर एक मध्यम दर्जे ये सारी बातें आज भी ध्यान में हैं, आती हैं। और एक विकास ऐसा जो एक पिछड़े जिले जिसको कह सकते हैं फतेहाबाद जिला है, सिरसा जिला है, हिसार जिला है, कैथल जिला है, जींद जिला है, भिवानी जिला, ये एक बेल्ट ऐसी पश्चिम Haryana की है कि इसको इस नाते से अलग अलग भागों में एक खंडित Haryana यानी विखंडित Haryana कह सकते हैं, ऐसा बना हुआ है। हम आए हैं तो यहाँ जहाँ जहाँ विकास नहीं हुआ है वहाँ विकास की सारी बातें, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हो, चाहे वो शिक्षा के नाते से हो, चाहे कृषि में आने वाली कठिनाइयाँ उनको दूर करने की बात हो, रोजगार की बात हो, सब दृष्टि से उन सब क्षेत्रों में जो अभी पिछड़ा है उसको हम आगे लाएँगे। और कभी कहा जाता है कि ये एडवांटेज होती है, लोकेशनल एडवांटेज, उस नाते से हमारे पूर्व के सरकारों ने ऐसे तर्क देने शुरू किए। हम कहते हैं कि अगर लोकेशनल एडवांटेज की बात करनी है, और जिसमें से कहते हैं गुड़गांव का विकास अच्छा हुआ, गुड़गांव और साथ में मेवात एडजॉइनिंग, यानी एक जगह पर कैपिटा इनकम ऐसा कहा जाता है कि चार लाख चालीस हज़ार रुपया पर कैपिटा इनकम है गुड़गांव की, और साथ में मेवात केवल चालीस हज़ार, चार लाख रुपये उड़ जाते हैं। तो आखिर कोई सोचने की बात होगी, उसका एक विजन होना चाहिए। विजन होगा तो सारी बातें ठीक होंगी। इसलिए बिना विजन के सारी चीज़ें कैसे कैसे सरकारें हमको चलानी है, ये उनका मोटिव रहा है।
लेकिन इससे पहले की सरकारों के ये दावे हुआ करते थे कि जितना जमीन का अधिग्रहण Haryana जैसे राज्य में हुआ है शायद ही देश के किसी दूसरे राज्य में हुआ हो, लेकिन उस अधिग्रहण के बाद ना तो वो योजनाएँ परवान चढ़ी और ना ही उन लोगों का भला हुआ जिनकी जमीनें गई थी। कुछ महज चंद लोगों तक वो विकास या फिर उस मुआवजे का पैसा या विकास के लिए जो योजनाएँ आई थी वो सिमट कर रह गई, कुछ घरानों तक, कुछ परिवारों तक। कैसे आप बदलेंगे उसे?
योजनाओं को सामने रख करके यहाँ अधिग्रहण नहीं किए गए। यहाँ अधिग्रहण इसलिए किए गए कि उन योजनाओं को दिखाकर अधिग्रहण करो, अधिग्रहण होने के बाद उसमें से जितना गड़बड़ की जा सकती है उतनी गड़बड़ करो। अस्सी हजार एकड़ अधिग्रहण की गई और अस्सी हजार में से लगभग साठ सत्तर हजार एकड़ छोड़ दी गई। जहाँ योजनाओं के लिए जितना रखना होता उतना रखा और बाकी सेक्शन चार होने के बाद छोड़ दो, सेक्शन छः होने के बाद छोड़ दो, इवन सेक्शन नौ अवार्ड सुनाने के बाद जमीनें छोड़ दी गई और प्राइवेट बिल्डर्स को दे दी गई। ये हमारे पास आंकड़े हैं, रिकॉर्ड्स हैं। तो उसमें से अनाप शनाप तरीके से भ्रष्टाचार के माध्यम से कुछ अपने घरों को भरने का एक उद्देश्य सामने रहा है, वो सारी चीज़ें सामने आ रही हैं, बहुत हमको शिकायतें मिल रही हैं, उन शिकायतों के आधार के ऊपर हम जांच कराएंगे और जांच कराने के बाद जो जनता का पैसा है वो जनता का पैसा जनता के हवाले होना ही चाहिए।
क्योंकि चुनाव से पहले एक बड़ा मुद्दा बना था जमीन अधिग्रहण का लेकर, एक बड़े बिल्डर कंपनी और एक बड़े राजनीतिक परिवार से जुड़े शख्स का नाम सामने आता रहा। उस मसले पर किस तरीके से आपकी सरकार आगे बढ़ रही है?
पहला विषय तो हम आगे अपनी व्यवस्था ऐसी खड़ी करेंगे, इस प्रकार के काम करने की कोई गुंजाइश ही ना बचे। आखिर तो कोई गुंजाइश होती है, कहीं लूप होल होता है, कहीं कानून में, कहीं नियम में जो कमियां होती हैं उनको लेकर के ये सारी गड़बड़ें होती हैं। हम अपने सारे काम को पारदर्शी करेंगे, चाहे वो लाइसेंस देने की बात है, चाहे सीएलयू की बात है, चाहे अधिग्रहण की बात है। अधिग्रहण भी जितने होंगे वो एज पर सिस्टम रूल होंगे। जनता की जहां आवश्यकता होगी हमको उनकी यानी कंसेंट लेने की, वहाँ जनता की कंसेंट लेंगे। जो ज़रूरी आवश्यकताओं के आधार के ऊपर एज पर नियम, एज पर रूल, वो जो अधिग्रहण करने की बात होगी उसमें सीधा अधिग्रहण करेंगे और हम अपने विभागों को कहेंगे सीधा भी किसानों से ज़मीनें वो खरीदें। इसलिए किसान का ज़बरदस्ती कोई अधिग्रहण नहीं किया जाएगा और एक पारदर्शी तरीके से किया जाएगा, ताकि सबको ये लगे कि जिस पर्पज़ के लिए, जिस मतलब के लिए हमारी ज़मीन ली गई है वो उस पर्पज़ में उसमें काम आ रही है। कोई पर्पज़ बीच में चेंज नहीं होगा और पर्पज़ चेंज करने की बात आएगी तो उसमें सीधा सीधा जनता के सामने एक विषय जा करके रखेंगे कि इस पर्पज़ के लिए ली गई थी, अब इस पर्पज़ के लिए अगर ज़मीन ली गई है वहाँ नहीं वो काम हो रहा तो हम जनता को वापस भी कराएंगे। जनता चाहेगी कि वापस नहीं लेना, इसको बदल सकते हैं तो हम बदलेंगे।
क्योंकि इससे पहले की सरकार ने जब लैंड बिल जो बना था अधिग्रहण को लेकर केंद्र की ओर से, उसमें कई राज्यों ने पत्र लिखे थे कि क्लॉज बदले जाएं, नए फॉर्मेट में जब बीजेपी सरकार आई केंद्र में उन्होंने नए क्लॉज डाले हैं। आपको लगता है कि उस तरीके के क्लॉज के साथ प्रदेश में अब सही तरीके से अधिग्रहण हो पाएगा, या फिर कहीं कुछ दूसरे आपके और भी नियम होंगे ताकि जो भी एक दो लूप होल्स बचते हैं उनको आप और मैं कहूँ कि टाइट कर सकें?
एकदम पारदर्शी होगा, क्योंकि केंद्र सरकार ने कानून बनाया है, उसमें प्रदेश के लिए बहुत सा स्कोप छोड़ा है कि प्रदेश इसमें कुछ और भी जोड़ना घटाना चाहे तो जोड़ घटा सकते हैं। इसलिए ये एक ऐसा कानून है जिसको हम कहते हैं कंकरेंट लिस्ट का ही कानून है। इसलिए जनता को जिसमें तकलीफ नहीं होगी ऐसे सब काम करेंगे।
एक बड़ी चीज आती है जो कि पिछले मैं कहूँ कि तीन दशक में दिखी है Haryana में, और शायद आपने उस पर जरूर गौर किया होगा सत्ता में आने के बाद, कि हुडा जैसी संस्था जब अपने जमीन को निकालती है, यानी कि प्लॉटिंग करती है, फ्लैट निकालती है, बाजार भाव पर उसके लिए कई गुना ज्यादा उम्मीदवार आते हैं। फिर ऐसी क्या जरूरत पड़ती रही इस राज्य में कि उसने अपनी जमीनों को प्राइवेट बिल्डर्स को बेचा और बिल्डरों ने मोटा मुनाफा कमाया, जबकि सरकारी संस्था चाहती तो आदमियों को सस्ते घर और खुद एक मुनाफा कमा सकती थी।
ये प्रश्न मेरा भी है।
आखिर क्या ज़रूरत पड़ी थी? तो उन सब चीज़ों को हम ठीक करेंगे। हम सबसे पहले तो अपने Haryana के नागरिक को हर एक को मकान मिले, सबसे पहली हमारी प्राथमिकता है अफोर्डेबल हाउसिंग। वो उसमें प्राइवेट बिल्डर आते हैं, उनको भी कहेंगे। अगर प्राइवेट बिल्डर उसमें नहीं आते हैं तो हमारी सरकारी सरकारी संस्थाएँ हैं, चाहे वो हाउसिंग बोर्ड है, हुडा है, ये सब विभाग हैं। हमारे गरीब को किस प्रकार से मकान मिले, जो अनऑथराइज कॉलोनीज में बैठे हैं उनको सुविधा हम कैसे दें। इसके बाद बड़े मकानों का विषय आएगा तो जहां एक कॉम्पिटिटिव रेट्स के अंदर जो भी व्यवस्था अच्छी बनेगी उसको हम कराएंगे। उसके अंदर ओपन ऑक्शन की बात भी हो सकती है, उसमें सी एल यूज़ एक आदमी मांगता है तो पारदर्शी तरीके से हम दूसरों को भी कहेंगे कि किसी को सी एल यू की और आवश्यकता है तो उस नाते से वो भी ले सकता है। एक ओपन कॉम्पिटिटिव तरीके से काम करने में हमको आपत्ति नहीं है, लेकिन जो होगा वो पारदर्शी होगा, उसके अंदर कहीं कोई गड़बड़ नहीं होगी।
क्योंकि एक बड़ा मामला मुझे याद आता है झज्जर में सबसे बड़ा सीजेड शायद मेरी नज़र में था, जिसको लेकर एक बड़े पैमाने पर ज़मीन का अधिग्रहण किया गया था। उसके बाद वहां पर कुछ भी नहीं हो सका। अब सवाल ये उठता है कि क्या सिंचित जमीन, उपजाऊ जमीन पर सरकार कोशिश करेगी आगे बढ़ने की, या फिर पहली सरकारों से अलग आपका रुख ये होगा कि किसानों को उनकी जमीन की उपजाऊ जमीन के लिए प्रोत्साहित किया जाए, उत्पादन बढ़ाया जाए और जो गैर उपजाऊ जमीन है अगर जरूरत पड़ती है तो उसकी तरफ ध्यान दिया जाए विकास योजनाओं को लेकर।
हमारी ये नीति है, हमारी पार्टी की भी नीति है, सरकारों की नीति है कि जो कम उपजाऊ ज़मीन है उसी को अधिग्रहण करके और जितनी इस प्रकार की सेवाएं हैं या इंडस्ट्री है या बाकी सब आवश्यकता के अनुसार जो चीज़ ज़मीन पर उपयोगी होगा उसको उन्हीं स्थानों पर ले जाएंगे जहाँ कम ज़मीन उपजाऊ है। जैसे उदाहरण के लिए भिवानी जिला, भिवानी ज़िले में, महेंद्रगढ़ ज़िले में ऐसा बहुत क्षेत्र है जिसमें उपजाऊ ज़मीन उतनी नहीं है जितनी बाकी ज़िलों में है। तो अभी सौर ऊर्जा के कुछ प्रोजेक्ट्स लगाने के लिए हमारे पास लोग आए, उनको मैंने कहा ठीक है आपको ज़मीन चाहिए तो ऐसे जगह पर जहाँ कम उपजाऊ है वहाँ जाके ज़मीन आप खरीदिए। हाँ, जहाँ आवश्यक सेवाएं हैं, मानो रेलवे है, जहाँ आवश्यकता वहीं जाना पड़ेगा, रोड्स हैं, जहाँ आवश्यकता वहीं जाना पड़ेगा। इसलिए इंफ्रास्ट्रक्चर की ऐसी चीज़ें जो इन चीज़ों में उपयोगी होंगी उसकी जहाँ आवश्यकता वहाँ जाएंगे।
और खेती को लेकर क्योंकि हाल के दिनों में जिस तरीके से बारिश का कहर हुआ है कि हर राज्य में कहूँ कि किसानों की पीड़ा अपने चरम पर दिखी है, किस तरीके से आप अपने राज्य में देख रहे हैं जो राहत काम चल रहे हैं, या फिर जो मैं कहूँ कि एक मुआवजे को लेकर एक बड़ी राजनीतिक जंग मैं कहूँ छिड़ती नजर आ रही है?
देखिए, पहली बात तो कि मुआवजा हमने इस बार पहली बार केंद्र सरकार ने जितना पहले मुआवजा देते थे उससे 50 प्रतिशत और वृद्धि की है। और मुआवजा हमने भी जैसा केंद्र सरकार से आया उसको एज it is दो हज़ार रुपया और प्रति एकड़ उसको आगे बढ़ा दिया गया है। जहाँ तक मुआवजा देने की बात है, पहले हमने देखा एक एक साल डेढ़ डेढ़ साल ये मुआवजे की राशि दी नहीं जाती थी, बल्कि यहाँ तक कि मुआवजे का यानी गिरदावरी करते समय नीचे ये मैसेज दिए जाते थे, इससे ज़्यादा आप लोगों ने गिरदावरी में अपना नुकसान दिखाना नहीं है। और उसका परिणाम क्या होता था, पिछले दो साल के 2013-2014 के मैंने आंकड़े उठा के देखे हैं, मुआवजे की राशि कुल पचानवे करोड़ रुपया, 125 करोड़ रुपया। हम कहते इतना बड़ा प्रदेश नुकसान हुआ होगा तो इतना सीमित मात्रा में नहीं हो सकता। वो केवल गिरदावरियाँ इस ढंग से कराई जाती थी ताकि किसी को इससे ज़्यादा बताया ही ना जा सके। पहली बार इस बार जो नुकसान हुआ है, हमने पूरी गिरदावरी स्पेशल गिरदावरी कराई है। हमारे Haryana में 1100 करोड़ रुपए से ऊपर हम मुआवजा दे रहे हैं और अब हम एक महीने के अंदर कोशिश करेंगे 15 मई तक सारे मुआवजे हमारे बढ़ जाएँ। और जो छोटी राशि के मुआवजे हैं उसमें भी तय किया कि हम पाँच सौ रुपये से नीचे प्रति एकड़ किसी को इससे नीचे मुआवजा नहीं, नहीं मिलेगा, न्यूनतम पाँच सौ रुपये का जरूर मिलेगा।
अब मैं आता हूँ दूसरे एक बड़े मुद्दे पर, जो बात युवाओं की है। खट्टर साहब, क्योंकि Haryana एक ऐसा राज्य जहाँ पर भर्तियाँ बड़े पैमाने पर हुई, लेकिन उन भर्तियों पर अगर मैं कोर्ट के रो की बात करूँ तो वो भी सबसे ज्यादा मामले रहे हैं। कैसे युवाओं को आप यकीन दिलाएँगे कि आप उनके लिए बेहतर रोजगार के साधन न सिर्फ तैयार कर रहे हैं, बल्कि रोजगार मिलने के बाद उसे चिंता नहीं होगी कि कुछ वर्ष के बाद, कुछ महीने के बाद कहीं कोर्ट का डंडा तो नहीं चलेगा?
पहली बात, ये कोर्ट का डंडा क्यों चलता है? बैकडोर एंट्री से दी गई नौकरियाँ जिसको एक पार्शलिटी के रूप के अंदर और लोगों को रोजगार दिया गया, रोजगार जिसको चाहिए वो उस प्रकार के सब इन नेताओं के, इन पार्टियों के चक्र में फंसता है, जिसके कारण से उसको गलत काम भी करके अपना रोजगार लेना पड़ता है। लेकिन इसमें जो दोष है वो सरकारों का, नेताओं का रहा है कि बैकडोर एंट्री से इतनी बड़ी नौकरियाँ क्यों दी गई, क्या उसमें भर्तियाँ नहीं हो सकती थी? हो सकती थी। आज हम ऐसी जितनी नौकरियाँ हैं सबको एक सिस्टम से हमने स्टाफ सर्विस सिलेक्शन बोर्ड का गठन किया है और बहुत जल्दी उनकी सब नौकरियों का हम करने वाले हैं। लगभग तैंतालीस हज़ार नौकरियाँ उसके माध्यम से मिलेंगी, लगभग तेरह हज़ार नौकरियाँ पुलिस के माध्यम से जाएँगी, पारदर्शी तरीके से जाएँगी। हाँ, हर एक युवक को सरकार के माध्यम से सरकारी नौकरी नहीं दी जा सकती, इसमें उनको रोजगार का अवसर मिले तो हमारे लिए इंडस्ट्री, इस इंडस्ट्री को हम बढ़ाने जा रहे हैं। हमारी जो पॉलिसी, इंडस्ट्रियल पॉलिसी है 2015 15 मई तक आने वाली है। हम उसके अंदर बहुत छोटे छोटे उद्योग, बड़े उद्योग, सबके माध्यम से नौकरियों के इतने अवसर पैदा करेंगे जिसमें से हर एक युवक को नौकरी करने के लिए, काम व्यवसाय चलाने के लिए, नौकरी करने के लिए ये सब हम काम करेंगे। अगर हमारे यहाँ युवक यदि किसी कला में प्रवीण नहीं है, वो ट्रेंड नहीं है, उसके लिए हमारी केंद्र सरकार की योजनाएँ बहुत बनी हैं जिसमें स्किल डेवलपमेंट के बहुत प्रोजेक्ट हम बनाने वाले हैं। स्किल डेवलपमेंट के माध्यम से समाज जीवन के रोजगार करने वाले भिन्न भिन्न बातों को सिखलाई करना और सिखाना, ये हमारी प्राथमिकता रहेगी ताकि हर किसी को नौकरी करने का अवसर मिले, ऐसा हम सुनिश्चित करेंगे।
चलिए खट्टर साहब, यहाँ पर रुके एक छोटे से ब्रेक के लिए और ब्रेक के उस पार कुछ और अहम मुद्दे, कुछ और अहम सवाल और सीधे जवाब मुख्यमंत्री खट्टर साहब से। आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम तरकश और आज हम बात कर रहे हैं Haryana के मुख्यमंत्री खट्टर साहब से। खट्टर साहब, एक और बड़ा मुद्दा जो आता है वो है जिस तरीके से Haryana की पोजीशनिंग है, मैं कहूँ कि राजधानी के ठीक निकट, सुरक्षा एक बड़ा मुद्दा है महिलाओं को लेकर, बेटियों को लेकर। आप जब सत्ता में आए, आपने कई जगहों पर इस तरह के वक्तव्य या भाषण दिए जिसमें ये साफ कहा गया कि जो पहले की नीतियाँ थीं उससे कुछ रुख आपका अलग होगा और ज्यादा कड़ा रुख आपने अपनाने की सलाह भी दी। किस तरीके से इस मसले पर आपकी सरकार आगे बढ़ेगी? और
आ, मैंने जो बात कही है एकदम साफ कही है, कोई विरोध का विषय नहीं रहा। जहाँ तक महिलाओं की सुरक्षा है या बेटियों की संख्या जो कम हो रही है हमारे यहाँ, उन सारी योजनाओं को तो हमने हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जैसी पानीपत में आए और उन्होंने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो अभियान लिया, उस अभियान की शुरुआत की। उसी दिन से हमने ये तय किया कि Haryana की जेंडर रेशो ये बराबर की होनी चाहिए और जब तक नहीं होती तब तक हम इन प्रोग्राम्स को पूरा तरीके से लागू करेंगे। उसमें हमने कई योजनाएँ बनाई। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के अभियान के अंतर्गत लाडली योजना का जो एक योजना तक सीमित था, उसको हमने पहली बेटी और तीसरी बेटी इस पर भी थोड़ा फॉर्म बदल करके उसको लागू किया है। पहली बेटी के अवसर पर भी जन्म के बाद पच्चीस हज़ार रुपया बैंक में जमा कराया जाएगा ताकि अठारह साल के बाद एक लाख रुपया उसको मिलना चाहिए। ऐसे ही अनुसूचित जाति और जो बीपीएल के लोग हैं, तीसरी बेटी के जन्म पर भी, हालाँकि हमारी पॉपुलेशन पॉलिसी के विरुद्ध हो सकता है, लेकिन फिर भी जब तक जेंडर रेशो बराबर की नहीं होती तब तक तीसरी बेटी पर भी ये पॉलिसी हमारी जारी रहेगी ताकि परिवार के ऊपर बेटी का बोझ, आर्थिक बोझ ना पड़े।
और क्योंकि महिलाओं को के खिलाफ अत्याचार को लेकर मैं कहूँ या फिर रिश्तों को लेकर जो फैसले रहे हैं कुछ खाप पंचायत, उस पर क्या होगा रुख आपका?
मैंने बार बार कहा है, खाप पंचायतों का जहाँ तक विषय है, कभी कोई ऐसे फैसले नहीं किए जिसको हम महिला विरोधी कह सकते हैं या कोई ऐसे कोई किसी प्रकार के कोई भी जो फैसला हुआ है वो सामाजिक तौर के ऊपर किया गया है और महिलाओं की सुरक्षा की दृष्टि से ही किया गया है। जो कुछ परंपराएँ गाँव की रहती हैं, उस पंचायत की रहती हैं, उस क्षेत्र की रहती हैं, उन परंपराओं को मान्यता उन पंचायतों के माध्यम से मिलती है। ऐसा कोई भी विषय नहीं जो कानून सम्मत न रहा हो। हाँ, यदि कोई भी पंचायत, खाप पंचायत या किसी प्रकार का कोई भी संगठन कानून विरोधी कोई बात करता है, वो असहनीय होगा, उसको कभी भी सरकार सहन नहीं करेगी,
यानी कि जो भी फैसले हों या फिर जो भी सलाह हो या मशवरा हो, वो कानून के दायरे में अगर रहकर है तो उसको मान्यता मिलेगी।
उसको मान्यता है।
क्योंकि आपके जो विरोधी हैं वो शायद इस तरह की बात भी करते हैं कि खट्टर साहब के आने के बाद जो खाप पंचायत थी उनको एक तरीके से वैध वैधता दे दी गई, उन पर उनको एक लीगल स्टैंपिंग कर दी गई है।
लीगल स्टैंपिंग कभी नहीं हुई, क्योंकि समाज के अंदर बहुत ऐसी संस्थाएँ काम करती हैं जो परंपरागत होती हैं। लीगल सैंक्टिटी तो जो हमारे यहाँ संविधान के अंदर लिखा उसी को होती है। ये परंपरागत चीज़ें आखिर समाज के अंदर परंपराएँ कुछ होती हैं, बिरादरियाँ होती हैं, खापें होती हैं, या कोई क्षेत्र क्षेत्र के भी कुछ ना कुछ ऐसे सिस्टम बन जाते हैं। अब हमारे बहुत संस्थाएँ व्यापार के हिसाब से भी बनती हैं, खेती के हिसाब से भी संगठन बनते हैं, व्यवसाय के हिसाब से सब तरह के बनते हैं। आखिर समाज के हिसाब से किसी समाज ने अपना कोई सुधारात्मक कार्यक्रम लागू करने के लिए कोई अपनी पंचायत बनाई है तो उसमें इलीगल नहीं है। अगर वो संविधान सम्मत नहीं है तो इलीगल कम से कम नहीं है। ऐसी संस्थाएँ आपसी सहमति से कोई ग्रुप बनाते हैं और संस्थाओं के माध्यम से अगर कहीं कोई सुधारात्मक कार्यक्रम किए जाते हैं तो उसका स्वागत है।
मुझे याद पड़ता है कि चुनावी रैलियों के दरमियान एक बड़ी बात कही जा रही थी करप्शन को लेकर। मैं उस फिर बड़े मुद्दे पर लौट रहा हूँ कि आपकी रैलियों में भी ये कहा गया कि जो करप्शन है वो Haryana की रगों में यानी कि सिस्टम में इस तरीके से खोल दिया गया है जिसे दूर करने के लिए एक बड़ी डोज की जरूरत है। इस सिस्टम को किस डोज के जरिए आप दुरुस्त करेंगे?
बहुत बड़ा आपने एक प्रश्न पूछा है और एक बहुत ही हमारे लिए चिंता की बात है कि हमको करप्शन दूर करना तो उसका रोड मैप क्या होगा। देखिए, पहला विषय करप्शन का एक साइकिल है और साइकिल में नेता भी हैं, अधिकारी भी हैं, कर्मचारी भी हैं और कहीं ना कहीं जनता के भी कुछ लोग हैं। तो प्रारंभ करना पड़ेगा अपने से। अपने से प्रारंभ करने का मतलब हम हमारे नेता, हमने दावा किया है कि भारतीय जनता पार्टी के नेता करप्शन से मुक्त रहेंगे, करप्शन नहीं करेंगे, इसकी गारंटी कम से कम Haryana की तो मैंने स्वयं ली है। और जब नेता नहीं करेंगे तो अधिकारियों में भी इतना दम है कि अधिकारियों ने भी हाथ खड़े होकर के हमारे डीसीज ने, एसपीज ने मंचों से खड़े होकर कहा है कि कोई अधिकारी हमारे यहाँ करप्शन नहीं करेगा। अधिकारियों के प्रतिनिधि डीसी एसपी होते हैं और जब अधिकारी और कर्मचारी, अधिकारी और नेता नहीं करेंगे तो कर्मचारियों पर इतना भरोसा है कि वो भी नहीं करेंगे। कारण आज तक जितने भी कर्मचारी मिले हैं करप्शन के समय में जो बातचीत होती है वो कहते हैं हम क्या करें, हमको ऊपर देना पड़ता है। अब ऊपर के लोग नहीं करेंगे तो फिर इनसे ऊपर तो कौन, भगवान है। पहला फैक्टर है अपील, दूसरा फैक्टर है संस्कार। हमारी शिक्षा और संस्कार ये यदि हमने लागू किए तो समाज में एक मानस में जाएगा भ्रष्टाचार गलत चीज़ है, हमको नहीं करना है। संस्कारों से भ्रष्टाचार रुकता है, थोड़े लोग बचते हैं, ना वो अपील से मानते हैं ना वो संस्कार से मानेंगे, वो भी तैयारी उनकी नहीं होगी। उसके लिए फिर कानून अपना काम करेगा, लॉ एंड ऑर्डर, डंडा।
लेकिन लोग कहते हैं कि खट्टर साहब की जो छवि है, या खट्टर साहब का जो रुख होता है वो अधिकारियों के प्रति या फिर नौकरशाहों को लेकर थोड़ा नरम दिखता है।
इसके कारण है, कारण क्या है कि जिन परिवारों की बातें पहले कही जाती हैं वो परिवार अपनी कुछ बुराइयों को छुपाने के लिए, अपनी कमियों को छुपाने के लिए, अपने गलत कामों को छुपाने के लिए उस प्रकार का रोल करते रहे हैं। खुद अपने आप बचे रहेंगे और अधिकारियों के ऊपर, कर्मचारियों के ऊपर डंडा चला करके हम ठीक करेंगे, सो that अपने आप को जनता में सिद्ध कर सकें हम ठीक हैं। हमारा कहना इससे ठीक नहीं होता है, जनता भी सब देखती है, अधिकारी भी सब देखते हैं, कर्मचारी भी देखते हैं। ऊपर लोग भ्रष्टाचार करके डंडा दिखाएंगे तो भ्रष्टाचार बंद नहीं हो सकता। भ्रष्टाचार तब बंद होता है अपने आप को आदर्श के रूप में रखेंगे। आदर्श रखा है, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक पंक्ति है और इस पंक्ति में एक बहुत बड़ा एक प्रोग्राम छिपा है। प्रोग्राम ये छिपा है, ये गलत चीज़ है, नहीं करेंगे। और मैं समझता हूँ इसका असर ज़्यादा होगा और जब इसका असर नहीं होगा तो कानून वहीं काम करता है जब केवल 5-10 परसेंट कानून को तोड़ें, और अगर कानून को 80-90 परसेंट लोग तोड़ते हैं तो फिर चाहे लॉ एंड ऑर्डर है, चाहे वो भ्रष्टाचार है, चाहे कुछ भी है, 80-90 परसेंट लोगों पर कानून कभी काम नहीं करता।
लेकिन आपके इस रोक से और करप्शन को रोकने को लेकर जो आपका एक रोड मैप है उसको लेकर आपको लगता नहीं कि कुछ ऐसे नेता भी नाराज़ हो सकते हैं जो आपके साथ हों, या कुछ ऐसे नौकरशाह नाराज़ हो सकते हैं जो अब तक शायद उस दिशा में आगे न बढ़ना चाहते हों।
मैं समझता हूँ कि जब लोग हम मिलेंगे, बैठेंगे तो मेरी इस बात से कोई नाराज़ नहीं होगा, ऐसा मेरा विश्वास है।
क्योंकि इस प्रदेश में पहली बार ऐसा है जबकि गैर जाट समुदाय से कोई शख्स मुख्यमंत्री बना है। भले ही मैं कहूँ कि राजनीति में जातियों के आधार पर बंटवारा ठीक नहीं है, लेकिन हकीकत है इस देश की। अब विकास के साथ साथ जो दूसरे तमाम पैमाने हैं, उन जातियों को अब विशेष तवज्जो नहीं मिल रही जिनको पहले मिला करती थी, क्योंकि आप उस जाति से नहीं आते।
देखिए, जातियों पर तवज्जो देना न देना ये कोई एजेंडा नहीं रहना चाहिए। एजेंडा होना चाहिए कि शासन का जो काम है, सरकार का जो काम है, वो है जो डिप्राइव्ड ऑफ है, किसी चीज़ से वंचित है, जिसकी आवश्यकता है, जो कमज़ोर है, जो पीड़ित है, उनकी उनकी तरफ ध्यान देना चाहिए। हम जातियों पर ध्यान दे करके इस जातिवादी राजनीति के करने के कारण से पूरे समाज का भला नहीं कर सकते, समाज का हित नहीं कर सकते। समाज का हित करना है तो जो वंचित है उसकी सेवा करेंगे, उसको आगे बढ़ाएँगे। निंदाना गांव मेरा ऐसा गांव है जिसको हमारे रेल मंत्री जी ने अपने गोद लिया है, उसको आदर्श गांव बनाने के लिए योजना बनाई है और मैंने उनकी अनुशंसा की थी। क्यों की थी? मेरा एक तो दो मेरे कारण है वहाँ उस गांव को अडॉप्ट करवाने के। पहला कारण मेरा जन्म वहाँ हुआ, उस गांव से मेरा एक रिश्ता है। और दूसरा कारण, जिस बात को आप कह रहे हैं कि जातिगत तरीके से, अगर जातिगत तरीके से मुझे चलना होता तो वो गाँव मुझे सूट नहीं करता। उस गांव को अगर कहा और उस गांव के लोगों ने आह्वान किया है कि नहीं, हम आपके सारी जो भी विचार हैं उन विचारों से हम सहमत हैं और उस आधार पर हम अपने इस गांव के अंदर किसी प्रकार की जातिवादी पॉलिटिक्स नहीं आने देंगे। एक गांव मेरा अगर वो ठीक होता है तो वो वहाँ से किरणें फैलाएगा।
अब तक हमने देखा है कि जो तमाम मुख्यमंत्री होते हैं वो किसी भी राज्य में हो, वो अपने इलाके, अपने गांव, अपने लोगों के लिए कुछ खास सुविधाएं देते हैं। लेकिन आपके गांव के लोगों ने मुझे बताया, एक दो लोगों से जो बात हुई, उन्होंने कहा कि भाई मुख्यमंत्री बनने के बाद जब हम लोग पहुंचे और कहा कि बिजली नहीं आती है, तो आपने उन्हें सुझाव दिया कि पहले बिल जमा कीजिए तो बिजली आएगी।
मुझे खुशी है इस बात की कि मेरे गांव के लोगों ने तो बात मानी और पंद्रह दिन बाद आके मुझे कहा कि अब उस गांव की रिकवरी बढ़िया हो गई है, उस गांव में बिजली के बिल भरे। मैंने डिपार्टमेंट से पता किया तो हमारे गांव की रिकवरी बढ़ गई है और अभी हम एक नई योजना चलाने जा रहे हैं, हमारा गांव जगमग गांव। उस हमारा गांव जगमग गांव में जो गांव, जो फीडर के गांव बिल पूरे भरेंगे, रियलाइजेशन पूरा होगा, लॉस जो है, लाइन लॉस या जिस प्रकार के लॉसेज होते हैं वो ख़त्म हो जाएंगे, यानी 25% का जो एक नॉर्म है उस नॉर्म के अंदर आ जाएंगे तो उन सब गांवों को हम 24 घंटे बिजली देंगे।
मिनिमम रेशियो। हम्म।
ये योजना हम चलाने वाले हैं। बाकी सब जो 11 घंटे ले रहे हैं उनको मिलेगी, लेकिन इस प्रकार के गांव हमारे सारे वो आने के लिए तैयार हैं। ऐसे हमारे हमारे जो इन्फॉर्मेशन है वो ये है।
एक और क्षेत्र है जिसको लेकर Haryana की एक विशेष पहचान रही है, वो है खेलकूद में लेकर। लेकिन उसको लेकर वहां के लोगों की या युवाओं का दर्द भी रहा है। कैसे बदलेंगे उस दर्द को खुशियों में आप?
देखिए, इस खेल को लेकर के इसके दो भाग हैं। एक भाग है खेल के माध्यम से हर युवक का, हर नागरिक का शरीर स्वास्थ्य अच्छा हो, आखिर खेल की जो उत्पत्ति हुई है वो इसी में से हमारा व्यायाम हो, खेल हो, निरोगी बने, स्वस्थ बने और स्वस्थ निरोगी बन करके अपने काम को ठीक से लागू करें। एक भाग। दूसरा भाग इन खेलों के माध्यम से जो अच्छे खिलाड़ी हैं, निपुण खिलाड़ी हैं, वो आगे बढ़े और आगे बढ़ करके हमारे प्रदेश का नाम, देश का नाम ऊंचा करें, उनको आगे ले जाएंगे। दूसरा, अच्छे खेल, अच्छी ट्रेनिंग, जो निपुण होकर के आएंगे जिला स्तर पर, प्रदेश स्तर पर, राष्ट्रीय स्तर पर जो खेलेंगे, उनको सम्मान, उनको अवार्ड, उनको वो सारे हमने घोषित किए हैं और एक अच्छी बड़ी राशि के साथ घोषित किए हैं। उनको जितना भी सम्मान देना होगा हम सब देंगे।
एक आखिरी सवाल खट्टर साहब चलते चलते कि हर शख्स का एक अपना सपना होता है अपने राज्य को लेकर। जब आप मुख्यमंत्री बने, क्योंकि आपने एक लंबा सफर तय किया है राजनीति में इस पद पर आने से पहले अलग अलग विधाओं को आपने देखा है, उस वक्त जब आप गांव से निकले, आपने राजनीति की शुरुआत की, कोई एक ऐसा आप काम जो आपको आज लगता है कि उसे होना चाहिए था वो अब तक कोई सरकार नहीं कर पाई, जो आपके प्रमुख एजेंडे पर हो?
आ, हम राजनीतिक लोग बोलते रहे सरकार आपके द्वार, और ये सरकार आपके द्वारा एक ऐसा नारा बना जिसको कम से कम मेरी जो कल्पना है उसके ऊपर अभी तक यहाँ Haryana में तो किसी ने लागू करने की कोशिश नहीं की है। अब हम लागू कर रहे हैं कि सरकार का कोई आदमी वो जनता के पास जाए, उसकी तकलीफ पूछे या उसको तकलीफ की जानकारी मिले तो उसके घर में जाकर के दूर करे। अभी क्या है, हर छोटी बड़ी तकलीफ को लेकर के आदमी कहाँ पहुँचता है? चंडीगढ़, मुख्यमंत्री के आवास पर, मुख्यमंत्री के कार्यालय में, मंत्रियों के कार्यालय में, विधायकों के इर्द गिर्द सब चक्कर काटते हैं और उनका पैसा, उनका उनका जो साधन, समय सब बर्बाद होता है और कितनी परेशानियां होती हैं, पीड़ा बहुत होती है उसको। इन सब पीड़ाओं को वो ना झेले, हमने उसको उल्टा शुरू किया है। क्या? सेम विंडो, पहले जिला केंद्र पर आओ, जिला केंद्र के बाद इसको हम सब डिवीजन लेवल पर लेकर जाएंगे, ब्लॉक लेवल पर जाएंगे, ग्राम में ग्राम सचिवालय, हर ग्राम पंचायत के अंदर एक सचिवालय बने और उस सचिवालय में वहीं उनको वो सारी सुविधाएं मिलें जो उनको चंडीगढ़ में आके छोटे छोटे कामों के लिए आना पड़ता है। ताकि अगर जाना है तो हमारा नेता जाएगा गांव में, हमारा विधायक जाएगा गांव में, हमारा अधिकारी जाएगा, हमारा डीसी जाएगा, हमारा बीडीओ जाएगा, वो गांव में जाकर के अपनी ग्राम सभाओं की मीटिंग करे, आपकी क्या तकलीफ है। कहीं भी किसी प्रकार के काम करने के लिए अब अफसर उनको दिशा में बढ़ना पड़ेगा कि उनको जनता में, उनको तकलीफ वाले आदमी के पास जाकर के उनको तकलीफ कैसे, क्योंकि पैसा ये लेते हैं, आखिर सरकारी खजाने के ऊपर साधन इनको मिलता है, किस बात के लिए मिलता है? जनता के पास जाकर के सेवा करने का। पैसा उनको नहीं मिलता जिनकी तकलीफ है, वो पैसा खर्चते हैं। तो जिनको पैसा मिलता है उनका दायित्व है कि लोगों के घर में जाकर के काम करें। इस दिशा में बढ़ेंगे, कितने समय में कितना समय लगेगा, इसके चरणबद्ध तरीके से आगे बढ़ने का कार्यक्रम बनाएंगे।
चलिए, बिल्कुल उम्मीद है और हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं कि आप इस सपने को जरूर पूरा करें। और हमसे बातचीत करने के लिए खट्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
धन्यवाद, धन्यवाद।